नमस्कार दोस्तों, मैं जेपी डांडिया आप लोगों का मेरे YouTube channel Dandia electrical study में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। देखिए दोस्तों, जो अपना Electrical थ्योरी का सिलेबस चल रहा है उसमें पिछले के वीडियो में आपने देखा कि कूलाम के नियम, दो आवेशों के बीच उत्पन्न होने वाले बल के बारे में पढ़ा। कूलाम ने अपने कितने नियम प्रतिपादित किए और उस बल के बारे में क्या-क्या थ्योरी दी वो आप लोगों ने अच्छी तरह से पढ़ा और संपूर्ण जानकारी प्राप्त की। इसलिए दोस्तों आज के भी इस वीडियो में अर्थात अपने इस थ्योरी के सिलेबस को जारी रखते हुए और इस वीडियो को आगे जारी रखते हुए आज के इस वीडियो में देखते हैं कि चालक किसे कहते हैं, चालक कितने प्रकार के होते हैं, चालकों की विशेषता क्या होती है, चालक का प्रयोग कहाँ किया जाता है, उसके बारे में आज पूरी विस्तृत जानकारी प्राप्त करेंगे, पूरा अध्ययन करेंगे, एक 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 चालक के बारे में पढ़ेंगे, चालक क्या होते हैं, किस प्रकार इसका उपयोग किया जाता है। तो चलिए दोस्तों आज पढ़ते हैं चालकों के बारे में कि विद्युत चालक क्या होते हैं। तो आज के इस बेसिक Electrical टेन क्लास में पढ़ते हैं कि विद्युत चालक। दोस्तों चालक, विद्युत चालक अर्थात Conductor, Conductor किसे कहते हैं? वे पदार्थ जिनमें से विद्युत धारा आसानी से प्रवाहित हो सकती है। अर्थात पदार्थ की तीन अवस्थाएं थी, ठोस, द्रव, गैस। यदि आप लोगों ने पिछले वीडियो नहीं देखा है कि पदार्थ की कितनी अवस्थाएं हैं, किस पदार्थ में क्या विशेषता है, कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, किस प्रकार चालक होते हैं, तो आप सबसे पहला वीडियो पदार्थ के बारे में देख लीजिए, जिसमें आप लोगों को अच्छे तरह से इन पदार्थों के बारे में और चालकों के बारे में अच्छे तरह से जानकारी प्राप्त हो और आज का इस वीडियो समझने में किसी प्रकार की कोई तकलीफ नहीं हो। तो वे पदार्थ जिनमें से विद्युत धारा आसानी से प्रवाहित होती हो, अर्थात तीनों पदार्थों में, पदार्थ की तीनों अवस्था में ठोस, द्रव, गैस। इसलिए चालक कितने प्रकार के हो गए? चालक हो गए तीन प्रकार के। मतलब चालक की कितनी अवस्था होगी? तीन अवस्थाएं होगी, ठोस चालक, तरलीय चालक अर्थात द्रव चालक और गैसीय चालक। तो सभी चालकों के बारे में एक एक आराम से पढ़ेंगे और पूरी स्त्री विस्तृत जानकारी प्राप्त करेंगे। तो वे पदार्थ जिनमें से विद्युत धारा आसानी से प्रवाहित होती हो, अर्थात जिनमें प्रतिरोध का मान कम से कम हो। तो चालकों की विशेषता क्या है कि चालक वो होते हैं जिनमें प्रतिरोध का मान, प्रतिरोध का मान कम हो, कम से कम हो, अच्छे से अच्छा चालक होता है, मतलब आर का मान कम।
ये तो थी बात इसकी। अब देखिए दोस्तों, आर का मान कम होता है तो चालकता होती है, मतलब कि चालकता इस प्रतिरोध का उल्टा होती है। प्रतिरोध कैसे कहते हैं, पिछले वीडियो में मैंने अच्छी तरह पढ़ा रखा है, पूरी जानकारी दे रखी है। तो आप इस विद्युत चालक अर्थात चालकों के बारे में पढ़ने से पहले पिछले की पीछे की वीडियो देख लो, जिसमें आप लोगों को किसी प्रकार की कोई तकलीफ नहीं हो। प्रतिरोध कैसे कहते हैं, विद्युत धारा के मार्ग में अवरोध उत्पन्न करने वाले गुणों को प्रतिरोध कहते हैं। यह पदार्थ का स्वाभाविक गुण होता है। और चालकता, चालकता किसे कहते हैं? चालकता विद्युत धारा के मार्ग में सुगमता प्रदान करने वाले गुण को चालकता कहते हैं, जिसे जी से दर्शाते हैं। प्रतिरोध की इकाई ओम थी, चालकता की इकाई महो होती है अर्थात साइमन होती है। तो चालकता का मान अधिक से अधिक हो, मतलब चालकता अधिकतम होती है। चालकों में चालकता अधिकतम होती है, उच्च होती है। ये इसका दूसरा गुण था कि प्रतिरोध का मान कम से कम हो, चालकता का मान अधिक से अधिक हो, उच्चतम हो। दूसरी बात आती है रजिस्टिविटी, मतलब कि इस प्रतिरोधकता का मान, प्रतिरोधकता रजिस्टिविटी। ये रजिस्टिविटी क्या होती है, ये भी पिछले वीडियो में बता रखा है कि रजिस्टिविटी बोल दो चाहे विशिष्ट प्रतिरोध बोल दो, मतलब कि एक पदार्थ किसी चालक का घन के आकार का टुकड़ा काट लिया जाए और दोनों इस घन के आकार के दोनों भुजाओं के बीच का प्रतिरोध विशिष्ट प्रतिरोध कराता है, प्रतिरोधकता कराती है, जिसको रो से दर्शाते हैं। ये होगी जिसको रो से दर्शाते हैं, इसका मान कम से कम होना चाहिए। मतलब कि विद्युत चालक वही अच्छे सबसे होंगे जिनमें प्रतिरोधकता का मान मतलब रजिस्टिविटी का मान कम से कम होता है। मतलब रजिस्टिविटी का मान कम से कम होता है, वो अच्छे से अच्छे चालक होते हैं। ये होगी दूसरी बात। एक थी कंडक्टिविटी, चालकता कंडक्टिविटी, रजिस्टिविटी का उल्टा कंडक्टिविटी, प्रतिरोध का उल्टा कंडक्टेंस, ये कंडक्टेंस है, ये इसका मान उच्च होता है, कंडक्टिविटी का मान भी उच्च होता है, मतलब कि विशिष्ट चालकता का मान भी उच्च होता है। रजिस्टिविटी या बोल दो या विशिष्ट प्रतिरोध होता है, इसमें विशिष्ट चालकता का मान भी उच्च होता है। वो कितना होता है वो पदार्थ की प्रकृति पर डिपेंड करता है। पदार्थ किस प्रकार का है, चांदी है, तांबा है, एल्यूमिनियम है, सोना है, लोहा है, प्लेटिनम है, निकिल है, जिंक है, जो भी है उसकी प्रकृति पर इनका मान निर्भर करता है। तो किस प्रकार के पदार्थ की चालकता कितनी होती है वो एक एक का वर्णन करेंगे तब पूरा का पूरा विस्तृत अध्ययन करेंगे, इसका गलनांक कितना होता है। ये तो थी इनकी विशेषताएं। अब देखो दोस्तों, धातु चालक, चालक जो भी होते हैं, धातु चालक होते हैं, उनका प्रतिरोध ताप गुणांक धनात्मक होता है। ये भी आप लोग यदि प्रतिरोध ताप गुणांक के बारे में पढ़ना चाहो, क्या होता है प्रतिरोध ताप गुणांक, तो इससे पिछली वीडियो में आप अच्छी तरह से इसकी जानकारी प्राप्त कर सकते हो। तो चालकों को पढ़ाने से पहले जितने भी इसकी विशेषता आती हैं सब के बारे में मैंने पढ़ा रखा है, तो इनको पढ़ने से पहले यदि आप पिछली वीडियो को देख लोगे तो अच्छी तरह से जानकारी प्राप्त हो जाएगी।
ये क्या होता है कि इनका प्रतिरोधकता का मान कम होता है, कंडक्टिविटी का मान ऊंचा होता है। चालकों में, चालकों की बात की जाए तो free electron, free electron, free free इलेक्ट्रॉनों की बहुलता होती है, मतलब कि स्वतंत्र चालक, स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन, चालकों में स्वतंत्र इलेक्ट्रॉनों की बहुलता होती है, मतलब कि स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन सबसे अधिक होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉनों की संख्या सबसे अधिक चालकों में होती है, तो ये सबसे अच्छे चालक होते हैं। उसके बाद फ्री इलेक्ट्रॉन, संयोजी इलेक्ट्रॉन की बात की जाए, वैलेंसी इलेक्ट्रॉन की बात की जाए, ये तो थे स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन जिसकी पदार्थ के परमाणु की बाहरी कक्षा में वो इलेक्ट्रॉन जिन पर नाभिक के बल का मान सबसे कम होता है, वो एक पदार्थ से दूसरे पदार्थ अर्थात एक परमाणु से दूसरे पदार्थ परमाणु में आदान प्रदान होते हो थोड़े से बल के द्वारा, वो होते हैं फ्री इलेक्ट्रॉन। इनमें बहुलता होती है। एक होता है संयोजी इलेक्ट्रॉन, पदार्थ की बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं परमाणु की बाहरी कक्षा में, वो होते हैं फिर अपने संयोजी इलेक्ट्रॉन, वैलेंसी इलेक्ट्रॉन बोलते हैं जिसको, वैलेंसी इलेक्ट्रॉन। वैलेंसी इलेक्ट्रॉनों की संख्या, संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या चालकों में एक होगी, सबसे अच्छा चालक कहलाएगा। इसलिए एक वाले जैसे चांदी है, तांबा है, इन सब में क्या है, वैलेंस इलेक्ट्रॉनों की संख्या एक और फ्री इलेक्ट्रॉनों की संख्या सबसे अधिक होती है, सबसे अच्छे चालक होते हैं। ये तो थी बात। अब वैलेंस इलेक्ट्रॉन की एक है, एक नहीं हो तो क्या हो, अर्थात एक या दो, वैलेंस इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी हो, एक या दो, अन्यथा यदि इसके बाद देखा जाए तो चार से कम होती है, क्योंकि चार जब किसी पदार्थ के परमाणु में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं तो अर्धचालक बन जाता है, तो अर्धचालक से नीचे मतलब कि चार इलेक्ट्रॉनों से नीचे एक, दो या तीन हो इलेक्ट्रॉन होंगे वो चालक की श्रेणी में होते हैं, और सबसे अच्छा चालक वो होता है जिसमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन की संख्या एक होती है, सबसे अच्छा चालक होता है। तो दोस्तों ये तो उन चालकों के गुण थे कि चालक में कौन कौन से गुण होने चाहिए। तो परीक्षा में काफी बार आता है कि चालकों में रेजिस्टिविटी का मान कितना होता है। रेजिस्टिविटी का मान देखो, ये रेजिस्टिविटी है, चालकों में रेजिस्टिविटी का मान कम से कम होता है। कितना कम होता है ये पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है। चालकता का मान अर्थात कंडक्टिविटी का मान उच्च होता है, प्रतिरोध का मान कम से कम होता है, धारा का प्रवाह आसानी से होता है। और धातु चालकों की दोस्तों बात की जाए तो प्रतिरोध ताप गुणांक धनात्मक होता है। कुछ अपवाद चालक होते हैं, जैसे मैं आपको बताऊं, ये भी मैंने पिछले वीडियो में देख लेना, अपवाद ठोस में देखा जाए तो कार्बन होता है जो चालक की श्रेणी में आता है, लेकिन उसका प्रतिरोध ताप गुणांक ऋणात्मक होता है। यदि तरलीय चालक देखा जाए, द्रव्य चालक देखा जाए, इलेक्ट्रोलाइट आता है।
जिसका प्रतिरोध ताप गुणांक ऋणात्मक होता है लेकिन चालक की श्रेणी में आता है। एक आता है गैसीय चालक। गैसीय चालक में आर्गन, हीलियम, नियॉन ये गैसें होती हैं, अर्थात निष्क्रिय गैसें होती हैं जिनका प्रतिरोध ताप गुणांक ऋणात्मक होता है लेकिन चालक की श्रेणी में सम्मिलित होते हैं। तो प्रत्येक चालक का एक विस्तृत विस्तृत अध्ययन करेंगे। तो चलिए देखते हैं चालकों के बारे में आगे, चालक के कितने प्रकार होते हैं। चालकों के प्रकार की बात करते हैं। चालक के प्रकार, Type's of Conductor. ये अब देखो दोस्तों, चालक हिंदी शब्द है, Conductor अंग्रेजी शब्द है, और अपने निमी भाषा की बात की जाए तो संवाहक बोलते हैं इसको। संवाहक क्या होता है? चालक ही होता है। तो आज पढ़ते हैं चालकों के प्रकार के बारे में। अब देखो चालक, चालक के देखो प्रकार, चार प्रकार के चालक होते हैं। एक ठोस चालक, द्रव्य चालक, गैसीय चालक और सुपर Conductor, उनकी अति चालक होता है। मैं नाम लिख देता हूं, एक ठोस चालक सॉलिड Conductor, दूसरा द्रव्य चालक लिक्विड Conductor, और तीसरा गैसीय चालक गैसीय Conductor, और लास्ट में आता है अति चालक सुपर Conductor. ये चार प्रकार के चालक हैं। चारों प्रकार के चालक के बारे में एक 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 का वर्णन करेंगे और प्रत्येक चालक का देखेंगे चालकता कितनी होती है, प्रतिरोधकता का मान कितना होता है, गलनांक कितना होता है और ऐसे कौन कौन से होते हैं, सब के बारे में अधिक अच्छी तरह से वर्णन करेंगे। तो सबसे पहला ठोस चालक पढ़ते हैं। ठोस चालकों की विशेषता देखो। ठोस चालकों की विशेषता देखी जाए तो इसकी तन्यता अधिक होनी चाहिए, अच्छी होनी चाहिए कि खींचने योग्य, मैंने आराम से तार बनाने योग्य तन्यता रखेंगे तो अच्छी होगी। ये ठोस चालकों की विशेषता होती है। इसमें मेबलिटी का मान माने आघातवर्धनीय होनी चाहिए, चोट का प्रभाव कम से कम पड़े, अच्छे से अच्छा चालक होता है। एक आघातवर्धनीय मतलब कि मेलाबिलिटी का मान अधिक से अधिक होना चाहिए। दूसरा ये सॉलिड होने चाहिए, सुदृढ़ होने चाहिए, मतलब कि आसानी मजबूत होने चाहिए कि इनको यदि खींचा जाए तो टूटे नहीं, ये मजबूत होने चाहिए। इनकी विशेषता एक ही होती है। दूसरी विशेषता देख जाए, सस्ता होना चाहिए, आसानी से उपलब्धता होनी चाहिए, ये इनकी विशेषता होती है। तो ठोस चालकों में सबसे पहले देखो नाम पढ़ते हैं, चांदी, Silver, तांबा, Copper, सोना, एल्यूमिनियम, मैग्नीज, जिंक, निकिल, लोहा, कोबाल्ट, मतलब कि ये चालकों की चालकता की श्रेणी के क्रम के आधार पर ये सबसे पहला एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, ये लास्ट में लेड आता है, मतलब कि प्लेटिनम आ गया, कोबाल्ट के बाद प्लेटिनम, फिर लेड। इनकी चालकता के आधार पर इनका वर्गीकरण एक एक का वर्गीकरण करेंगे। सबसे पहले पढ़ेंगे चांदी के बारे में, क्योंकि चालक एक इस प्रकार का अपना एक अवयव है, कंपोनेंट है, जिसके बिना Electrical का कोई भी काम पूरा नहीं होता है। Electrical का जब भी कोई, इलेक्ट्रॉनिक्स का जब भी कोई काम करेंगे, चालकों के बारे में अवश्य पढ़ना पड़ेगा। इसलिए कहते हैं कि चालक अपने Electrical क्षेत्र का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, जिसको पढ़ना अनिवार्य होता है, समझना अनिवार्य होता है, क्योंकि प्रश्न आए बिना परीक्षा में रुकता नहीं है। इसलिए चालकों के बारे में जितना अधिक वर्णन करोगे वो कम ही कम होता है। जितना भी अधिक वर्णन करोगे, जितना भी अधिक पढ़ोगे, वो सबसे अच्छा होता है। तो चालक के बारे में अच्छी तरह जानकारी प्राप्त कर लेते हैं आज कि चालकों के एक एक प्रत्येक के बारे में वर्गीकरण। पहले पढ़ेंगे ठोस के बारे में, फिर द्रव चालक, फिर गैसीय चालक, फिर अति चालक के बारे में पढ़ेंगे कि इनका वर्गीकरण कैसे कैसे होता है। तो ठोस चालक में सबसे पहले पढ़ते हैं चांदी। चांदी विद्युत का सबसे अच्छा चालक होता है, अच्छा चालक। सबसे बड़ी विशेषता होती है, कभी कभार किताबों में सोने का नाम लिखा था कि सोना महंगा होता है, कभी कभार किताबों में आता सोना, लेकिन ऐसा नहीं है। चांदी विद्युत का सबसे अच्छा चालक होता है। नंबर दो पे आता है तांबा, नंबर तीन पे आता है सोना, नंबर चार पे आता है एल्यूमिनियम, ऐसे आता है। तो सबसे पहले यह है कि चांदी, चांदी विद्युत का सबसे अच्छा क्यों चालक क्यों है, अपना चालक क्यों है? क्योंकि इसमें रजिस्टिविटी का मान सबसे कम होता है और चालकता का मान सबसे उच्च होता है। तो आज देखते हैं कितनी रजिस्टिविटी होती है, अर्थात विशिष्ट प्रतिरोध का मान कितना होता है, चालकता का मान कितना होता है, इसका गलनांक कितना होता है, फ़ारेनहाइट और सेंटीग्रेड दोनों में पढ़ेंगे। तो देखते हैं कि विद्युत का सबसे अच्छा कोई चालक, क्योंकि इसके बाहरी कक्ष, इस चांदी के परमाणु की बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है एक इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन कितने हैं? एक इलेक्ट्रॉन पाया जाता है। एक तो ये कुल इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? कुल इलेक्ट्रॉन होते हैं सैंतालीस। चांदी में कुल इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है सैंतालीस इलेक्ट्रॉन होते हैं। एक उसकी बात कि इसका अयस्क कौन कौन सा आता है? अयस्क अशुद्धि, चांदी शुद्ध अवस्था में प्रकृति में पाई नहीं जाती है, अशुद्धि में पाई जाती है कि कौन किस प्रकार के अयस्क में से चांदी को मान को शुद्धिकरण के करके प्राप्त किया जाता है, चांदी को शुद्धिकरण करके प्राप्त किया जाता है। तो अयस्क कौन कौन से होते हैं? सिल्वराइट, सिल्वराइट एक, और एक होता है रूबी Silver. ये पदार्थ होते हैं, इनमें से चांदी को शुद्धिकरण करके प्राप्त किया जाता है। अशुद्धि होती है जिसको ओरे बोलते हैं, अशुद्धि होती है, अशुद्धि में से चांदी को निकाला जाता है ओरे। ये तो इसके अयस्क होते हैं चांदी के। उसके बाद इसका टेम्परेचर कोएफिशिएंट, प्रतिरोध ताप गुणांक, प्रतिरोध ताप गुणांक टेम्परेचर कोफिशिएंट का मान, अर्थात टेम्परेचर कोफिशिएंट किसे कहते हैं कि किसी धातु या पदार्थ पर एक डिग्री सेंटीग्रेड का तापमान जब बढ़ाया जाता है तो उसके प्रतिरोध में प्रति ओम कितना अंतर होता है। मतलब कि जितना ओम में एक डिग्री बढ़ाने में जितने ओम में अंतर होगा उस अंतर को कहते हैं प्रतिरोध ताप गुणांक। तो कितना अंतर होता है यदि इस चांदी में एक डिग्री तापमान को आप बढ़ाओगे, मतलब कि पहले बीस तारीख की डिग्री बढ़ाओगे तो कितना अंतर आएगा, मतलब बीस डिग्री पर साधारणतः बीस डिग्री पर इसका मान होता है जीरो पॉइंट जीरो जीरो तीन आठ ओम प्रति डिग्री सेंटीग्रेड होता है। एक डिग्री तापमान बढ़ाने पर इसके प्रतिरोध में जीरो पॉइंट जीरो जीरो तीन आठ ओम का अंतर होता है। ये तो होता, ये कितना, ये कौन सा होता है, धनात्मक होता है, मतलब कि बढ़ता है। धनात्मक का मतलब कि इसका प्रतिरोध इतना मान बढ़ जाएगा। इसकी चालकता की बात कर लेते हैं। चालकता का मान कितना होता है, 20 डिग्री सेंटीग्रेड पर तिरसठ पॉइंट जीरो एक गुणा दस की घात छह महो प्रति मीटर। एक तो ये होता है, देखो चालकता की इकाई एक तो होती है महो, एक होती है साइमन, सीमेंस बोलते हैं जिसको, साइमन बोलते हैं, या फिर बोलते हो कि साइमन प्रति मीटर, ठीक है ना, साइमन प्रति मीटर होता है। या फिर कभी कभार ऐसे लिखते हैं कि देखो साइमन प्रति मीटर, साइमन को ऐसे दर्शाया साइमन प्रति मीटर होता है। अब इसको यदि आप कन्वर्जन करके देखोगे तो S इंटू एम की घात माइनस एक, ये भी इसका इकाई होती है। तो लिख देते हैं S इंटू एम माइनस एक, ये भी इसकी इकाई होती है। तो तीन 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 इकाई होती है, महो प्रति मीटर, साइमन प्रति मीटर या साइमन की इनवर्स की घात एक, ये होता है इसकी चालकता का मान, जिसको बोलते हैं कंडक्टिविटी। कंडक्टिविटी पूछा जाए, Electrical कंडक्टिविटी, थर्मल कंडक्टिविटी नहीं है। कभी कभार आता है कि चांदी की चालकता कितनी होती है, तांबे से यदि इसकी तुलना की जाए, तांबे से यदि इसकी तुलना की जाए तो चांदी की चालकता 106% होती है। तांबे से तुलना करेंगे तो 20 डिग्री सेंटीग्रेड पर इसकी चालकता 106% होती है। महो प्रति मीटर में इसकी तांबे से 106% होती है। उसके बाद इसका प्रतिरोधकता की बात की जाए, प्रतिरोधकता कितनी होती है, रजिस्टिविटी का मान अर्थात विशिष्ट प्रतिरोध का मान कितना होता है, क्योंकि रजिस्टिविटी क्या होती है, विशिष्ट प्रतिरोध होता है 20 डिग्री सेंटीग्रेड पर, मतलब कि नॉर्मल तापमान कितना मानते हैं, नॉर्मल तापमान 20 डिग्री सेंटीग्रेड का तापमान मानते हैं, तो इसकी होती है 20 डिग्री सेंटीग्रेड एक पॉइंट छः चार गुणा दस की घात माइनस छः ओम मीटर होती है। ये होती है इसकी, सॉरी ओम सेंटीमीटर होती है।
ये इसकी होती है रजिस्टिविटी, इसका प्रतिरोध, विशिष्ट प्रतिरोध का मान होता है 20 डिग्री सेंटीग्रेड पर 1.64 point six four into ten to power minus six ohm centimetre होता है। ये तो हो गया। अब इसका गलनांक की बात कर लेते हैं। गलनांक कितना होता है, चांदी का गलनांक बहुत बार परीक्षा में पूछा जाता है और आप किसी भी पेपर को यदि कंपटीशन के पेपर को खोल के देखोगे तो हर प्रकार के धातु का गलनांक अवश्य पूछा जाता है। तांबे का गलनांक कितना होता है, चांदी का गलनांक कितना होता है। तो अपने एक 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 चालक का वर्गीकरण करेंगे, सब कुछ देखेंगे, रजिस्टिविटी कितनी होती है, चालकता कितनी होती है, गलनांक कितना होता है। गलनांक कभी कभार फारेनहाइट में पूछा जाता है और कभी कभार सेंटीग्रेड में पूछा जाता है, डिग्री सेंटीग्रेड में। तो आज दोनों देख लेते हैं कि इसका गलनांक कितना होता है। गलनांक की बात करें, गलनांक मतलब मेल्टिंग पॉइंट, जिस तापमान पर चांदी गल जाती है, अपना स्वरूप बदल लेती है, गल जाती है, उसको कहते हैं गलनांक 960 डिग्री सेंटीग्रेड। चांदी का गलनांक होता है 960 डिग्री सेंटीग्रेड होता है सेंटीग्रेड में। यदि फारेनहाइट की बात की जाए तो 1761 डिग्री फारेनहाइट। दोनों के दोनों आपको बता देता हूं कि गलनांक का मान 960 डिग्री सेंटीग्रेड और फारेनहाइट का मान फारेनहाइट में देखा जाए तो इसका मान होता है 1761 डिग्री फारेनहाइट होता है। ये तो दोस्तों चांदी की बात है, चांदी विद्युत का सबसे अच्छा चालक होता है। उसके बाद इसका अपेक्षित घनत्व देखा जाए तो अपेक्षित घनत्व कितना होता है, 10.5 होता है। चांदी का अपेक्षित घनत्व 10.5 होता है, ये इसका अपेक्षित घनत्व है। अब देखो दोस्तों, चांदी महंगी होने के कारण इसका प्रयोग कम से कम किया जाता है, फिर भी अपने Electrical क्षेत्र में कहाँ इसका प्रयोग करते हैं, रिले के निर्माण में करते हैं। सर्किट ब्रेकरों में कॉन्टैक्ट पॉइंट के तौर पर इसका प्रयोग करते हैं। जैसे सर्किट ब्रेकर बनाते हैं, वहाँ कॉन्टैक्ट जहाँ दो पॉइंट आपस में मिलकर सर्किट को पूरा करते हैं, उनके कॉन्टैक्ट बिंदु के तौर पर इस Silver का प्रयोग किया जाता है। रिले निर्माण में भी Silver का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद देखा जाए तो स्टार्टरों में, स्टार्टर में भी जहाँ कॉन्टैक्ट पॉइंट होते हैं वहाँ इनका प्रयोग किया जाता है। मैं बता देता हूँ, देखो तो यूज, यूज कहाँ कहाँ करेंगे, रिले में, कॉन्टैक्ट पॉइंट में, संपर्क बिंदु में, हिंदी में संपर्क बिंदु, रिले, और दूसरा आता है देखो स्टार्टर। स्टार्टर निर्माण में भी करते हैं, स्टार्टर को हिंदी में प्रवर्तक बोलते हैं। और एक लास्ट दोस्तों आपका होता है कि एलए में होता है, एलए, एलए का मतलब लाइटनिंग अरेस्टर, तड़ित चालक यंत्र, जो भवनों की सुरक्षा के लिए, भवन के ऊपर आकाशीय बिजली से सुरक्षा के लिए जिस यंत्र का प्रयोग करते हैं उसको बोलते हैं लाइटनिंग अरेस्टर, हिंदी में तड़ित चालक बोलते हैं, तड़ित चालक, फुल फॉर्म लाइटनिंग अरेस्टर।
लाइटिंग अरेस्टर होता है, इनमें इनका प्रयोग किया जाता है। बाकी आप कहोगे कि चालक तारों में जैसे ओवरहेड लाइन है, अपने घरेलू वायरिंग में है, इनका प्रयोग क्यों नहीं करते? क्योंकि इसकी उपलब्धता कम होती है एक तो, दूसरी बात महंगी होने के कारण इसका प्रयोग कम से कम किया जाता है। तो ये दोस्तों अपना चांदी है जो सबसे महंगी है, लेकिन विद्युत की सबसे अच्छी चालक होती है। तो कभी भी प्रश्न कि विद्युत का निम्न में से सबसे अच्छा चालक कौन है, तो चांदी होती है। ये तो था नंबर एक पे। एक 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 का वर्गीकरण करेंगे तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखते रहिए लास्ट एंड तक, क्योंकि चालक के प्रकारों के बारे में, चालकों की विशेषता के बारे में हर पेपर में किसी प्रकार के Electrical Exam में एक प्रश्न जरूर पूछा जाता है। इसलिए आप वीडियो को मिस नहीं करें और वीडियो को पूरा देखते रहिए, लास्ट एंड तक देखते रहिए। अब नंबर दो पे आता है तांबा। तांबे का वर्गीकरण करते हैं। इनको आप अच्छी तरह नोट बना के कॉपी में लिख लेना, जिससे कि आपको भविष्य में किसी प्रकार की कोई तकलीफ नहीं हो। तो अब देखते हैं दोस्तों तांबा। अपन बात कर रहे हैं ठोस चालक की बात कर रहे हैं, फिर करेंगे द्रव चालक की, फिर करेंगे गैसीय चालक की, कहाँ इनका प्रयोग करते हैं, पूरे के पूरे चालकों का वर्गीकरण जरूर करेंगे, इसलिए लास्ट तक वीडियो को आप देखते रहिए। दूसरी बात आती है तांबा, Copper. Copper पढ़ते हैं, Copper को Cu से दर्शाते हैं। एक देखना, Copper को Cu से दर्शाते हैं। तो दोस्तों ठोस चालकों में चांदी के बाद नंबर दो पे आता है तांबा। तांबा चांदी की अपेक्षा कुछ रेजिस्टिविटी के मामले में या इस अपने विद्युत क्षेत्र के मामले में दो नंबर हल्का होता है, मतलब कि ऐसा हल्का नहीं कि वजन में हल्का होता है, मतलब कुछ लोअर कैटेगरी में आता है, लेकिन सबसे अच्छा तो था चांदी। अब दूसरी बात बात करते हैं चांदी में तांबा देखा जाए, तांबे के लास्ट परमाणु की बाहरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन होता है। वैसे परमाणु क्रमांक इलेक्ट्रॉन की संख्या लास्ट ऑर्बिट में कितनी, बाहरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन, और इसका कुल इलेक्ट्रॉनों की संख्या उनतीस होती है। कुल इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है, उनतीस इलेक्ट्रॉन होते हैं, और बाहरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन होता है, और इसका परमाणु क्रमांक भी उनतीस ही होता है। एक तो ये होती थी इसकी परमाणु मतलब इलेक्ट्रॉनों के बारे में। यदि उनतीस इलेक्ट्रॉन है तो उनतीस ही प्रोटॉन है। इलेक्ट्रॉनों का निर्धारण कैसे होता है, किन किन ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉनों का निर्धारण किस प्रकार से किया जाता है, वो दोस्तों आप वीडियो नंबर एक बेसिक Electrical की क्लास एक में देख लेना। पूरे के पूरे परमाणु, अणु, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, नाभिक सब के बारे में अच्छे तरह से वर्गीकरण कर रखा है, जैसे कि आपको परीक्षा में बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। और उन इलेक्ट्रॉनों के आधार पर ही इन चालकों के वर्गीकरण की बात की जाती है, तो आप उनको अच्छी तरह से देख लेना। दोस्तों एक एक वीडियो का वर्गी, एक एक चालक का वर्गीकरण करेंगे, वीडियो को लास्ट एंड तक देखते रहिए ताकि आपको परीक्षा में किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं आए। तो उसके बाद बात करते हैं इसकी गलनांक अयस्क की बात करते हैं। सबसे पहले इसका अयस्क मतलब कि किस अशुद्धि में से तांबे को प्राप्त किया जाता है। शुद्ध अवस्था में तांबा प्राप्त नहीं किया जाता है। जब भी आप देखते हो तांबे की खान होते हैं, उनमें शुद्ध अवस्था में तांबा नहीं आता है, वो पदार्थ निकलता है, उस पदार्थ को कहते हैं अशुद्धि। उसमें से तांबे को शुद्धिकरण करके प्राप्त किया जाता है। उसको उसको देखते हैं कि अशुद्धि कौन सी होती है।
किस अशुद्धि में से ओरे, हिंदी में कहते हैं ओरे, किस अशुद्धि में से तांबे को प्राप्त किया जाता है, जिसको बोलते हैं अयस्क। कौन कौन सा होता है? अयस्क होता है Copper पायराइटीज, Copper पायराइटीज या क्यूप्राइट। इस ये अयस्क है, इसकी अशुद्धि है, इनमें से इस Copper को शुद्धिकरण करके प्राप्त किया जाता है। उसके बाद देखते हैं इसका प्रतिरोध ताप गुणांक, टेम्परेचर कोफिशिएंट कितना होता है, मतलब एक डिग्री तापमान बढ़ाने पर तांबे के प्रतिरोध में कितना अंतर आता है, तो उसको कहते हैं जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर। इसको देखते हैं जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर one upon two three four point पाँच, टू थ्री फोर पॉइंट पाँच ओम प्रति डिग्री सेंटीग्रेड का अंतर होता है, मतलब इतना अंतर होता है इसका जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर। और देखिए जीरो से जब भी इसके तापमान को आप धीरे धीरे बढ़ाओगे तो प्रतिरोध ताप गुणांक का मान धनात्मक रूप से बढ़ता चला जाएगा। जैसे चांदी का आप लोगों ने देखा था वो था 20 डिग्री सेंटीग्रेड पर, मैं इसकी जीरो से, क्योंकि तांबे का उपयोग सबसे अधिक किया जाता है तो जीरो डिग्री से इसकी बात करेंगे। जीरो डिग्री के बाद में जब भी आप इसका तापमान को बढ़ाओगे तो इससे इसका मान और अधिक बढ़ता चला जाएगा, क्योंकि ठोस चालक धातुओं का प्रतिरोध ताप गुणांक धनात्मक होता है। जब भी इनको गर्म करते हैं तो इनका प्रतिरोध बढ़ता ही है, घटता नहीं है, छोड़ के कार्बन को। ये तो होता है इसका प्रतिरोध ताप गुणांक। उसके बाद इसका विशिष्ट प्रतिरोध की बात करते हैं। विशिष्ट प्रतिरोध अर्थात आर रो, जैसे रजिस्टिविटी बोल दो, विशिष्ट प्रतिरोध बोल दो, इसकी बात करते हैं। इसका होता है zero point one zero one seven two ohm metre होता है। विशिष्ट प्रतिरोध की इकाई ओम मीटर होती है, zero point one seven two ohm metre होता है, या सेंटीमीटर में बात की जाए तो one point seven two into ten to power minus six ohm centimetre होता है। दोनों के दोनों परीक्षा में पूछे जाते हैं, या तो कभी मीटर में पूछा जाता है या फिर सेंटीमीटर में पूछा जाता है कि इसकी रजिस्टिविटी का मान कितना होता है। तो चांदी की अपेक्षा इसकी रजिस्टिविटी कुछ अधिक होती है, मतलब प्रतिरोध का मान चांदी की अपेक्षा इसका कुछ अधिक होता है, इसलिए चांदी सबसे अच्छी विद्युत की चालक होती है, Silver विद्युत की सबसे अच्छी चालक होती है। उसके बाद आता है, क्योंकि इसका विशिष्ट प्रतिरोध का और का मान चांदी से कुछ अधिक होता है। और चालकता कंडक्टिविटी की बात की जाए, कंडक्टिविटी की बात की जाए, कंडक्टिविटी की इसकी चालकता का मान कितना होता है, चालकता होती है 20 डिग्री सेंटीग्रेड पर 100% होती है, मतलब कि जितना होना चाहिए। चांदी की तांबे की अपेक्षा कितनी थी, चांदी की तांबे की अपेक्षा 106% थी, और यहाँ 20 डिग्री सेंटीग्रेड पर इसका इसकी चालकता कंडक्टिविटी का मान 100% होता है। और वैसे 20 डिग्री पर देखा जाए, 20 डिग्री सेंटीग्रेड पर इसकी चालकता देखी जाए, कंडक्टिविटी का मान Five nine point six into ten to power minus ten to power minus six siemens into ये ये होती है, या फिर साइमन प्रति मीटर या महो प्रति मीटर होती है। ये इसकी चालकता होती है। उसके बाद इसका गलनांक, गलनांक मेल्टिंग पॉइंट देखा जाए कि कितने डिग्री पर आकर तांबा पिघल जाता है, अपना स्वरूप बदल लेता है और तरली अवस्था प्राप्त कर लेता है, जिसको कहते हैं गलनांक। और गलनांक की बात की जाए तो एक हजार तिरासी डिग्री सेंटीग्रेड इसका गलनांक होता है, एक हजार तिरासी डिग्री सेंटीग्रेड इसका गलनांक होता है। और फारेनहाइट में यदि बात की जाए तो उन्नीस सौ इक्यासी degree centi Fahrenheit, degree Fahrenheit होता है। ये था इसका सेंटीग्रेड में था और ये इसका फारेनहाइट में है। दोनों के दोनों नाम पूछे जाते हैं। अब उसके बाद देखो दोस्तों, चांदी के तांबे की यदि बात की जाए, तांबे का प्रयोग कहाँ किया जाता है? तांबे का प्रयोग दो स्वरूप में किया जाता है। ऐसा नहीं कि सीधा तांबा ही प्रयोग करते हैं। एक तो होता है Annealed Copper और दूसरा होता है कर्षित कठोर तांबा अर्थात Hard Drawn Copper. अब दोनों स्वरूपों के देखा जाए तो किस प्रकार के स्वरूप का प्रयोग कहाँ किया जाता है, इसलिए सीधे तांबे की बात नहीं करेंगे, तांबे का प्रयोग कहाँ कहाँ अपने Electrical क्षेत्र में किया जाता है। सबसे पहले देखेंगे कर्षित कठोर तांबा Hard Drawn Copper का प्रयोग कहाँ किया जाता है। उसके बाद देखेंगे Annealed Copper का प्रयोग, अनिलीकृत तांबे का प्रयोग कहाँ क्या किया जाता है। तो चलिए दोस्तों इसमें देखते हैं यूज, इसका प्रयोग कहाँ करते हैं। नंबर एक पे आता है कर्षित कठोर तांबा। होता क्या है कर्षित कठोर तांबे के कई स्वरूप होते हैं अपने Electrical क्षेत्र में, दो रूपों में ही इसका प्रयोग किया जाता है, साधारण तांबा, अनिलीकृत तांबा या फिर कर्षित कठोर तांबे का प्रयोग किया जाता है, जिसमें कहते हैं पहला आता है कर्षित कठोर तांबा। अब कर्षित कठोर तांबा कैसे होता है? यदि सामान्य तांबे में, जिसको बोलते हैं hard drawn copper, hard drawn copper कैसे बनाते हैं? साधारण तांबे में कुछ मात्रा में, जैसे तीन चार परसेंट के तौर पर कैडमियम की मात्रा मिला दी जाती है तो Hard Drawn Copper बन जाता है। इसलिए कहते हैं Hard Drawn Copper में तांबे में, तांबे में कुछ परसेंट तांबा प्लस कुछ परसेंट कैडमियम, कुछ परसेंट कैडमियम मिलाया तो क्या बन गया? Hard Drawn Copper, कर्षित कठोर तांबा बन जाता है। ये तो थे इसके तांबे के स्वरूप में पहला स्वरूप जिसका प्रयोग कहाँ किया जाता है। और Hard Drawn Copper की विशेषता क्या होती है? तांबे में कैडमियम मिलाते हैं तो उसकी चालकता का मान कुछ घट जाता है, चालकता घट जाती है जिसका प्रतिरोध का मान कुछ बढ़ जाता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये बाकी जो अपने चालक है उनसे कमजोर हो जाता है, ऐसा नहीं है। फिर भी इस Hard Drawn Copper का मतलब की विशेषता क्या होती है, ये इसकी तनन क्षमता, तनन क्षमता का मान उच्च हो जाता है, मतलब कि आप आसानी से इसको खींचकर कितनी भी खींच सकते हो। और दूसरी आती है इसके ये घिसता कम है, घिसता कम है। ये दोनों के दोनों विशेषताओं के कारण इस Hard Drawn Copper का प्रयोग कहाँ करते हैं? अपने मेट्रो में। देखो मेट्रो रेलवे, मेट्रो और रेलवे में जो सिरोपरी लाइनें होती हैं, जैसे मेट्रो के ऊपर तो तार होते हैं, जैसे ओवरहेड लाइन होती हैं, उनमें इस कर्षित कठोर तांबे का प्रयोग करते हैं। रेलवे में जो अब जो विद्युतीकरण चल रहा है उसमें जो तार होते हैं ऊपर जो कनेक्टर होते हैं वो Hard Drawn Copper के होते हैं। और उसके बाद देखा जाए औद्योगिक क्षेत्र में जो बस बाहर का निर्माण किया जाता है तो हार्ड कभी कभी Hard Drawn Copper का निर्माण करते हैं। उसके मैं लिख देता हूँ, भूल जाओगे। रेलवे में यूज तांबे में कर्षित कठोर तांबे का यूज रेलवे या मेट्रो में ओवरहेड लाइन, ओवरहेड लाइन का मतलब शिरोपरी लाइन, सिर के ऊपर से जाने वाले लाइन, रेलवे या मेट्रो में ओवरहेड लाइन में इस कर्षित कठोर तांबे का यूज किया जाता है। एक तो ये आता है, दूसरा दूसरा आता है इसका प्रयोग सिर्फ स्प्लिट रिंग में, स्प्लिट रिंग में, स्लिप रिंग में और कम्यूटेटर में, मतलब इसका नाम है विभक्त वलय, हिंदी में विभक्त वलय में, सर्पिल वलय में, ये जरूरी नहीं कि सर्पिल, और ये दिक परिवर्तक, दिक परिवर्तक में, इनमें इसका प्रयोग कर्षित कठोर तांबे का प्रयोग किया जाता है। कम्यूटेटर देखो स्प्लिट रिंग क्या होता है, स्प्लिट रिंग ये देखो स्प्लिट रिंग होती है एसी को डीसी, जैसे जनरेटर में स्प्लिट रिंग का प्रयोग करते हैं, आर्मेचर में पैदा होने वाले एसी को डीसी में के लिए स्प्लिट रिंग का प्रयोग करते हैं। स्लिप रिंग ये एसी को एसी और डीसी को डीसी में प्रदान करती है, इसी ये नो चेंज करती है, उनको कोई परिवर्तन नहीं करती है। कम्यूटेटर स्प्लिट रिंग का समूह है, स्प्लिट रिंग का सुधरा रूप या स्प्लिट रिंग का समूह है कम्यूटेटर कहलाता है, जिसको दिक परिवर्तक बोलते हैं। अपने डीसी जनरेटर में एसी को डीसी में बदलने के लिए इस कम्यूटेटर या स्प्लिट रिंग का प्रयोग किया जाता है, वहां यहाँ इनका प्रयोग किया जाता है। और बात आ गई स्लिप रिंग में, ऐसा नहीं कि स्लिप रिंग में इस कर्षित कठोर तांबे का ही प्रयोग करते हैं, वो मशीनों का आकार और साइज देखी जाती है, किस मशीन में स्प्लिट रिंग हार्ड ऑन Copper की बनाएंगे या किस मशीन में स्प्लिट रिंग अपने तांबे की बनाते हैं। स्प्लिट रिंग का मतलब इसमें कभी कभार फास्फोर ब्रोंज मिला देते हैं, मतलब ब्रोंज की मात्रा, तांबे में ब्रोंज की मात्रा मिलाई फिर स्प्लिट रिंग का निर्माण कर देते हैं। लेकिन कम्यूटेटर में देखा जाए, दिक परिवर्तक में देखा जाए तो दिक परिवर्तक के सेगमेंट इस Hard Drawn Copper से ही होते हैं, क्योंकि ये घिसता कम है, खुद कम घिसता है, इसलिए इसका प्रयोग अधिक से अधिक किया जाता है। ये तो दोस्तों कर्षित कठोर तांबा था। उसके बाद इसका दूसरा स्वरूप देखते हैं जो अपने विद्युत क्षेत्र में अधिक से अधिक प्रयोग करते हैं, उसको कहते हैं अनिलीकर्त तांबा, Annealed Copper बोलते हैं। उसका भी आप एक बार देख लो कि उसका प्रयोग कहाँ किया जाता है और किस प्रकार से इनका वर्गीकरण होता है।
तांबा, Annealed Copper ये होता है। Annealed Copper, अनिलीकर्त तांबा क्या होता है? ये एक प्रकार का शुद्ध तांबा, जो शुद्ध तांबा था शुद्ध तांबा ही होता है, लेकिन ये इसके ऊपर एनामिल की पॉलिश कुछ कुछ अलग धातु की परत चढ़ा देते हैं, जिसको बोलते हैं एनामिल की पॉलिश, उसकी परत चढ़ा देते हैं तो अनिलीकर्त तांबा हो जाता है। ये नरम होता है, शुद्ध तांबा नरम होता है, ये नरम ही होता है। जब इसके ऊपर एनामिल की पॉलिश चढ़ा दी जाती है तो इस तांबे का नाम बदल जाता है अनिलीकर्त तांबा, जिसका प्रयोग मोटर में तांबे बल्कि लिख देते हैं इसके ऊपर कि एनामिल कुचालक की परत चढ़ा दी जाती है, इसको कहते हैं Annealed Copper, जिसको क्या कहते हैं, एनालिकर्त तांबा कहते हैं। इसका प्रयोग कहाँ करते हैं, यूज देखो, बाकी कुछ नहीं, यूज। इसका यूज करते हैं मोटर में, जनरेटर में, ट्रांसफार्मर में, किसी रिले के निर्माण में, जो वाइंडिंग का निर्माण करते हैं, जो कॉइल बनाते हैं, उस सभी प्रकार के मशीनों के अंदर जो कॉइल का निर्माण करते हैं, वाइंडिंग करते हैं, वो इस एनामिल के पॉलिश चढ़े हुए तांबे का ही प्रयोग करते हैं। इसलिए मोटर, सभी प्रकार की मोटर, मोटर आपका मोटर एसी या डीसी, मोटर एसी हो डीसी हो, कॉइल बना ली, मोटर, जनित्र, अल्टरनेटर, प्रत्यावर्तक, ट्रांसफार्मर, परिणामित्र, रिले, बाकी मशीन जो भी होंगी जिनमें वाइंडिंग का निर्माण होगा, कॉइल का प्रयोग किया जाएगा, जैसे अपने एसी मशीन हो, डीसी हो, सभी प्रकार की मोटर में, जनरेटर में, ट्रांसफार्मर में, प्रत्यावर्तक में, अल्टरनेटरों में, जहां भी वाइंडिंग का निर्माण किया जाता है वहां अनिलीकर्त तांबा, जिसको कहते हैं, ये बेस्ट क्वालिटी की पॉलिश यदि ये होती है ना, एनामल की पॉलिश बेस्ट क्वालिटी कहते हैं। इसलिए कहते हैं इस प्रकार की मशीनों में या वाइंडिंग का कॉइल के निर्माण में, कॉइल या वाइंडिंग में किस प्रकार का तांबा करते हैं, super super enamel copper wire, copper तार का प्रयोग किया जाता है। ये परीक्षा में दोस्तों बार बार पूछा जाता है कि मशीनों की वाइंडिंग किस प्रकार के धातु से की जाती है, किस प्रकार के पदार्थ से की जाती है। ये होती है सुपर एनामिल Copper वायर। ये कुचालक पदार्थ होता है। दोस्तों कुचालक को जब भी वर्णन करेंगे तो इनकी श्रेणी आते हैं। एनामिल किस प्रकार के पदार्थ की श्रेणी में शामिल की जाती है, इसका तापमान कितना होता है, ये अपन कुचालकों का वर्गीकरण करेंगे तब देखेंगे कि एनामिल की पॉलिश क्या होती है और किस प्रकार की श्रेणी में शामिल की जाती है। ये तो दोस्तों इसका प्रयोग था। अब कहते हैं शुद्ध तांबे का प्रयोग अपने तारों में, केबल निर्माण में जहां भी प्रयोग करते हैं शुद्ध तांबे का प्रयोग करते हैं। और ये भी शुद्ध तांबा ही है, लेकिन इसके ऊपर इस एनामल की पॉलिश चढ़ाई और अनिलीकर्त तांबे का निर्माण कर दिया। ये तो दोस्तों तांबे का प्रयोग था। दोस्तों वीडियो को पूरा देखते रहिए, किसी प्रकार की कंफ्यूज प्रश्न का कंफ्यूज नहीं छोड़ेंगे अपन, पूरा का पूरा प्रश्न के उत्तर पढ़ेंगे और पूरा का पूरा अध्ययन करेंगे, बारीकी से जानेंगे, एक एक कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे। और दोस्तों यदि वीडियो अच्छा लगे आप लोगों को, कुछ सीखने को मिले, एक्स्ट्रा मिले, तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट्स करना। और जो दोस्त पहली बार वीडियो को देख रहे हैं वो निमी पैटर्न के आधार पर Electrical का संपूर्ण सिलेबस करने के लिए चैनल को सब, एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि आपको किसी अन्य कोचिंग में जाने की, ऑफलाइन कोचिंग में जाने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। आपको पूरा सिलेबस यही पूरा करवा दिया जाएगा कि आपका टाइम बचे और अच्छे से अच्छी जानकारी प्राप्त हो। तो चलिए दोस्तों आगे का इस नंबर तीन पे देखते हैं सोना। सोना क्या होता है, सोने का अयस्क कितना होता है, गलनांक कितना होता है। तो अपने ठोस धातु चालकों में दो चालक पढ़ लिए, चांदी सबसे अच्छा, नंबर दो पे तांबा और नंबर तीन पे आता है सोना, गोल्ड। एक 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 चालक का वर्गीकरण अच्छी तरह से करेंगे, इसलिए वीडियो को पूरा देखते रहिए, वीडियो को लास्ट एंड तक देखोगे किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होगी। तो, तो दोस्तों सोने में यदि सोने की बात, सोना नंबर तीन पे आता है अपने सोने में बात की जाए तो सोने का अयस्क, अयस्क का मतलब अशुद्धि, सोने का अयस्क अशुद्धि, किस अशुद्धि में से सोने को शुद्ध किया जाता है उसको कहते हैं कैलवेराइट। कैलवेराइट पदार्थ होता है, उसमें से सोने को शुद्ध करके प्राप्त किया, शुद्ध सोना नहीं मिलता है, इसमें से प्राप्त किया जाता है। एक तो ये होता है। दूसरा आता है गलनांक। सोने का गलनांक कितना होता है? सोने का गलनांक एक हजार तिरसठ डिग्री सेंटीग्रेड होता है। ये आघातवर्धनीय होता है, मतलब चोट आसानी से सहन कर लेता है, आघातवर्धनीय चोट कम से कम प्रभाव पड़ता है। दूसरी बात आती है मुलायम होता है, इसकी तन्यता सर्वाधिक होती है, तन्यता सर्वाधिक होती है, इसकी तन्यता सर्वाधिक होती है। और उसके बाद इसकी बात की जाए तो ये अपने Electrical क्षेत्र में यूज देखा जाए तो अपने विद्युत क्षेत्र में इसका प्रयोग नहीं होता है, ना के बराबर नहीं होता ही नहीं है, क्योंकि ये महंगा ज़्यादा होता है। महंगा होने के कारण इसका प्रयोग सबसे कम अर्थात नहीं, ना के बराबर होता है। कहीं भी सोने का प्रयोग अपने Electrical क्षेत्र में नहीं होता है क्योंकि ये महंगा ज़्यादा होता है। अब देखो इसकी दोस्तों बात की जाए तो ये शुद्ध सोना, शुद्ध सोना चौबीस कैरेट का होता है, और 24 कैरेट के दोस्तों आभूषण नहीं बनाए जाते हैं, आभूषण होते हैं 22 कैरेट के। दो परसेंट, दो कैरेट इसमें अशुद्धि मिलाई जाती है, या तो प्लेटिनम मिलाई जाती है या फिर Copper मिलाई जाती है। क्यों? सोने को मजबूती प्रदान करने के लिए, क्योंकि मुलायम सबसे अधिक होता है, इसके आभूषण नहीं बनते हैं। तो शुद्ध सोने के आभूषण नहीं होते हैं, शुद्ध सोना 24 कैरेट का होता है और दो कैरेट इसमें अशुद्धि मिलाई जाती है। अशुद्धि के तौर पर तांबा या फिर प्लेटिनम की मात्रा मिला दी जाती है। तो इसलिए कहते हैं 22 कैरेट सोने के आभूषण होते हैं। आभूषण, इसका सबसे अधिक प्रयोग आभूषण निर्माण में होता है, जो 22 कैरेट सोने का होता है। 22 कैरेट सोना, 22 कैरेट में, 24 कैरेट में, मतलब कि 24 कैरेट में 2% यदि इसमें क्या 2% मतलब कि 2 कैरेट या तो इसमें तांबा या प्लेटिनम मिलाते हैं। उसके बाद बात करते हैं प्रतिरोधकता की बात की जाए कि इसके प्रतिरोध का मान कि मतलब विशिष्ट प्रतिरोध कितना होता है, रो का मान कितना होता है। रो का होता है zero point zero दो टू फोर ओम मीटर होता है, ये इसकी प्रतिरोधकता का मान होता है। इसका वर्गीकरण इतना है क्योंकि अपने Electrical क्षेत्र में प्रयोग नहीं होने के कारण इसका प्रयोग इतना ही होता है, इसका वर्गीकरण इतना ही है। चालकता की बात की जाए, इसकी चालकता सोने की अपेक्षा नहीं, सॉरी तांबे की अपेक्षा, तांबे से यदि तुलना की जाए इसकी चालकता बहत्तर परसेंट होती है, बहत्तर परसेंट होती है चालकता। तो चांदी की कितनी थी? चांदी की तांबे से तुलना की 106 परसेंट, तांबा 100 परसेंट, सोना बहत्तर परसेंट और एल्यूमिनियम आएगा बासठ परसेंट पे आएगा। तो एक एक की चालकता के आधार पर एक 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 चालक का वर्गीकरण करेंगे, जो अपने Electrical क्षेत्र में बहुत ही उपयोग होते हैं। तो दोस्तों नंबर चार पे पढ़ते हैं एल्यूमिनियम क्या होता है। लंबा वीडियो हो जाएगा, इसलिए आज की वीडियो को यहाँ ड्रॉप करते हुए अगले सेकंड पार्ट में पढ़ेंगे, एल्यूमिनियम से शुरू करेंगे। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही है और वीडियो के लास्ट एंड में जाके कमेंट्स जरूर करें कि आपको वीडियो कैसा लगा, समझ में आया नहीं आया, या किसी प्रकार की त्रुटि हो गई, सर यहाँ से हमें समझ में नहीं आया, दोबारा समझा जाएगा, करवा दिया जाएगा। तो अगले वीडियो में पढ़ेंगे एल्यूमिनियम से, अपने चालक का पार्ट सेकंड पढ़ेंगे एल्यूमिनियम से, आगे पढ़ेंगे फिर कुचालक और अर्धचालक के बारे में विस्तृत वर्गीकरण करेंगे।